हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Pradeep biology में और मैं हूं प्रदीप गौड़। जैसा कि बच्चों आप जानते हैं, हम class twelfth के chapter four molecular basis of inheritance को डिस्कस कर रहे हैं। हमने रेप्लिकेशन पढ़ लिया है, हमने पैकेजिंग इन प्रोकैरियोट, यूकैरियोट और उस पर जितने भी एक्सपेरिमेंट हुए हैं डीएनए पर उसके डिस्कवरी के लिए, वो सारी चीजें ऑलरेडी पढ़ ली है और वीडियो अपलोडेड है बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, सिंपल कॉन्सेप्ट के साथ, ठीक है। तो आप जाकर उन्हें विजिट कर सकते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं रेप्लिकेशन जो है semi conservative mode of replication, जिसे दिया था वॉटसन एंड क्रिक ने, बट इसे प्रूव किया था फ्रैंकलिन, स्टेहल एंड मिसेल्सन ने। आज हम इस एक्सपेरिमेंट को देखने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, इंपॉर्टेंट जो लाइनें हैं उन्हें अंडरलाइन करने वाले हैं, ठीक है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपनी टेक्स्ट बुक को लेकर बैठेंगे, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट होंगे तो उन्हें भी ऐड करेंगे। और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो आपको पता है क्या करना है, सब्सक्राइब करें, फ्रेंड के साथ शेयर करें अगर आप चाहते हैं तो, अगर आपको लगता है कि अच्छी इंफॉर्मेशन आपको मिलती है, सिंपल लैंग्वेज में मिलती है आपको, ठीक है, तो आप शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे बच्चों। तो पहली चीज क्या है, ठीक है, यहां पर देखिए जरा, पहली लाइन क्या है, हम लाइन टू लाइन एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। एक्सपेरिमेंटल प्रूफ किसने दिया था, मेसेल्सन एंड स्टेहल, ठीक है, फ्रैंकलिन स्टेहल पूरा नाम है। देखिए, semi conservative replication in newly formed D N A molecule, one strand is old, that means conserved, and other strand is newly synthesized, thus it is called semi conservative mode of replication. ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। मींस what, समझिए, यानी कि कोई भी एक डीएनए होता है, ठीक है, अगर ये कोई पेरेंट डीएनए है, अगर हम इसका रेप्लिकेशन करेंगे तो हमारे पास दो डीएनए की स्टैंड मिलेगी, ठीक है, दो डीएनए के मॉलिक्यूल बनेंगे, स्टैंड नहीं, डीएनए के मॉलिक्यूल बनेंगे, ठीक है। तो जिसमें से क्या होगा, हर एक डीएनए का मॉलिक्यूल, ठीक है, ये पहले अलग अलग हो जाएगा और इस पर नए डीएनए की स्टैंड्स बनेगी, ठीक है। ये देखिए, तो ये कौन सा हुआ, डीएनए ए सपोज कर लीजिए हमने बनाया, यहां पर जो डीएनए बनाया वो डीएनए बी बनाया। तो आप देख पा रहे हैं कि हर एक डीएनए का जो डीएनए है उसमें दो स्टैंड है और हर दो डीएनए के स्टैंड में से एक जो स्टैंड है, कंफ्यूज हो रहे हो, फिर से रिपीट करता हूं, समझो, एक डीएनए से दो डीएनए बना रेप्लिकेशन के थ्रू। अब इन दोनों स्टैंड में से एक डीएनए की स्टैंड जो है वो कैसी है, न्यू स्टैंड है, है ना, और जो दूसरी स्टैंड है वो कैसी है बच्चों, ओल्ड स्टैंड है। कैसी है, ओल्ड स्टैंड है। तो हर एक नया वाला डीएनए एक न्यू स्टैंड को रखता है, एक ओल्ड स्टैंड को रखता है, इसी को बोलते हैं सेमी कंजर्वेटिव। कंजर्व मतलब क्या, सुरक्षित रखना अपने बाप दादा की प्रॉपर्टी को, है ना। हाँ, चलिए, इस इसको एक्सपेरिमेंटली प्रूव किसने किया? मेथेई मेसेल्सन एंड फ्रैंकलिन स्टेहल ने प्रूव किया। जिस टेक्निक का यूज करके किया था उस टेक्निक को याद रखेंगे, इक्विलिब्रियम डेंसिटी ग्रेडियंट सेंट्रीफ्यूगेशन। ठीक है, देख रहे हो नाम कितना भयानक है, है ना। कई लोग तो इसीलिए साइंस नहीं लेते, कॉमर्स ले लेते हैं डर के लिए, है ना। कितना भयानक भयानक नाम कौन याद रखेगा, मिसेल्सन, है ना, फ्रैंकलिन स्टेहल, इतने भयानक साइंटिस्ट के नाम आते कहाँ से हैं, है ना। मैं तो हमेशा कहता हूँ हमारे यहाँ के दिनेश, मुकेश, सुरेश ने खोजा होता तो ज्यादा अच्छा था। ठीक है, चलिए कोई बात नहीं, हो सकता है आप कर दें आगे चल के कोई एक्सपेरिमेंट, तो आपके नाम से पढ़ेंगे हम चिंटू एक्सपेरिमेंट, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चों, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज पर। देखिए ये सबसे इंपॉर्टेंट डायग्राम है। ये डायग्राम अगर आपको समझ में आ गया तो सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। समझते हैं इसके लिए कुछ कॉन्सेप्ट। पहला पहला कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि स्क्रीचिया कोलाई एक था बच्चों, एक था टाइगर नहीं, एक था स्क्रीचिया कोलाई। स्क्रीचिया कोलाई में क्या होता है? डीएनए होता है। अब ये जो स्क्रीचिया कोलाई बैक्टीरिया होता है ना, ये स्क्रीचिया कोलाई क्या है बच्चों? बैक्टीरिया है। अब ये जो बैक्टीरिया होता है ये बीस मिनट में अकॉर्डिंग टू our board, ठीक है, बीस मिनट में क्या करता है? दो बैक्टीरिया बना लेगा। क्या बना लेगा? दो बैक्टीरिया बना लेगा। तो इसमें देखिए ये क्या था? डीएनए था। अब एक एक बैक्टीरिया से दो बैक्टीरिया बन गए, ठीक है, डिवीजन हुआ इसका, दो बैक्टीरिया बन गए। तो इसमें डीएनए भी क्या ऐसा हो जाएगा, अलग अलग होगा ना। तो देखिए डीएनए का भी क्या हो गया, डुप्लीकेशन। डुप्लीकेशन को ही क्या बोलते हैं? रेप्लिकेशन, डबल हो जाना या फिर रेप्लिका, कॉपी बना लेना। क्लियर है? तो अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी जो स्क्रीचिया कोलाई में रेप्लिकेशन होता है वो अठारह मिनट है, लेकिन हमारे बोर्ड में क्या कितना दिया है? बीस मिनट। तो हमें सर पढ़ना कौन चाहिए? बेटा जी यही तो बात है, जब एनसीईआरटी बोलेगी तो आप बोलना मीन्स what, जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम देंगे नीट का तो कितना बोलेंगे? अठारह मिनट। जब स्टेट बोर्ड का एग्जाम देंगे तो क्या बोलेंगे? बीस मिनट। ठीक है, हाँ चलिए समझिए, इस बार का ये क्वेश्चन है, यहीं से एक क्वेश्चन पूछा गया था नीट दो हज़ार बाईस में, कॉन्सेप्ट यही था, समझिए। तो पहले क्या किया गया, इस स्क्रीचिया कोलाई के बैक्टीरिया के डीएनए को निकाला गया निकाला गया और उसे ग्रो किया गया एक ऐसे कल्चर मीडियम में जहां पर एन फिफ्टीन, ध्यान दीजिएगा नाइट्रोजन कैसा होता है फोर्टीन, लेकिन एन फिफ्टीन वाले मीडियम में क्या किया गया, इस स्क्रीचिया कोलाई को ग्रो किया गया। जब इसे ग्रो किया गया बच्चों तो इसका डीएनए कैसा हो गया, भारी हो गया। तो दोनों ही डीएनए के स्टैंड पर एन फिफ्टीन और N fifteen nitrogenous base present हो गया, तो ये भारी हो गया। जब ये भारी हो गया तो क्या मिला हमें, देखिए यहां पर दोनों ही स्ट्रैंड कैसी थी, एन फिफ्टीन वाली थी। तो हमने फिर इसे सेंट्रीफ्यूज किया और इसमें ऐड क्या किया, six mole of caesium chloride, ठीक है, six mole of caesium chloride किया। और इसे जब हमने ऑब्जर्व किया, यहाँ पे देखिए टेस्ट ट्यूब बनाया गया, लेकिन टेस्ट ट्यूब को हम थोड़ा सीधा कर लेते हैं, ये पेज बचाने के लिए ना थोड़ा बोर्ड वाले ऐसा करते हैं कलाकारी। तो ये हमें टेस्ट ट्यूब में कहाँ मिला, नीचे मिला, एकदम बॉटम पर मिला। क्यों बॉटम पर मिला? क्योंकि हैवियर था ना, दोनों ही चैन किसकी बनी थी बताइए, एन फिफ्टीन एन फिफ्टीन की। बात समझ में आई? तो भारी चीजें कहाँ मिलती हैं, बॉटम पर, ठीक है, तो ये बॉटम पर मिला। लेकिन जब इसका रेप्लिकेशन हो गया बच्चों, ट्वेंटी मिनट में इसका रेप्लिकेशन हो गया, दो डीएनए बन गए ना, दो अलग अलग बैक्टीरिया में दो अलग अलग डीएनए मिले, ठीक है। तो इनको ग्रो कहाँ किया गया था, इन्हें एक ऐसे कल्चर मीडियम में ग्रो किया गया था जहां पर, ठीक है, जहां पर एन फोर्टीन वाला कल्चर मीडियम था। सर कंफ्यूज हो गए, सर समझ में नहीं आ रहा है, मैं बता रहा हूं, समझो ध्यान से बेटा, समझ, इधर देख। पहले एक बैक्टीरिया था, सीधा साधा बैक्टीरिया, नॉर्मल सा बैक्टीरिया, भोला भाला, इसमें डीएनए था, नॉर्मल डीएनए था। इसे एक ऐसे कल्चर मीडियम में ग्रो किया जहां पर एन फिफ्टीन था, एन फिफ्टीन था तो डीएनए के दोनों स्ट्रैंड में क्या आ गया, एन फिफ्टीन, ठीक है, क्या आ गया, एन फिफ्टीन। जब दोनों ही डीएनए के स्ट्रैंड में एन फिफ्टीन आ जाएगा तो फिर से इसे ग्रो किया जाएगा कहां पर, एन फोर्टीन वाले नाइट्रोजन में, कहां पर, एन फोर्टीन वाले में। फिर जो आ जाएगा फिर से इसे ग्रो किया कहां जाएगा, एन फोर्टीन वाले नाइट्रोजन में। बात समझ में आई? हाँ। अब समझ बेटा ध्यान से, मैं जो कहना चाहता हूँ वो ये कहना चाहता हूं कि जब हमने डीएनए की दोनों ही चैन एन फिफ्टीन थी तो हमें कहां मिला, बॉटम पर मिला था, ठीक है। जब ये अलग होगी डीएनए की चैन, ठीक है, ये रेड वाला जो है वो अलग अलग होगा और नया वाली जो चैन बनेगी वो किसकी बनेगी, नई वाली एन फोर्टीन वाले की। तो देखिए ये जो रेड कलर है कैसा है, एन फिफ्टीन वाला, जो ग्रीन वाला है वो कैसा है, एन फोर्टीन वाला। यहां पर भी देख लीजिए, ये जो रेड वाला है कैसा है, एन फिफ्टीन, जो ग्रीन वाला है वो कैसा है, एन फोर्टीन वाला। बात समझ में आई क्या? और जब हमने इसे एनालाइज किया, इसके बैंड को, तो ये कहां मिला हमें बताइए, सेंटर में मिला, क्योंकि एक जो चैन थी वो कैसी थी, एन फिफ्टीन की थी, एक जो चैन थी वो कैसी थी, एन फोर्टीन की। तो ये कैसा था, हाइब्रिड था। बात समझ में आई, हाइब्रिड था, इसलिए एक भारी था एक हल्का था, तो कहां मिला हमें, सेंटर में मिला, ठीक है। फिर से इसको जब हमने ग्रो किया, फिर से जब हमने इसको ग्रो किया, इस डीएनए को जिस भी बैक्टीरिया में प्रेजेंट था, इसे ग्रो किया कहां पर, एन फोर्टीन वाले मीडियम में। कहां पर, एन फोर्टीन वाले मीडियम में। तो क्या हुआ मेरे बच्चों, तो देखिए ये रेड वाली चैन जो है यहां पर आ गई, पेरेंट की तरह बिहेव करेगी ना। ये वाली रेड चैन यहां पर आ गई, ये भी कैसा बिहेव करेगी, पेरेंट की तरह। ये वाली ग्रीन वाली चैन यहां पर आ गई, कैसा बिहेव करेगी, पेरेंट की तरह। ये वाली ग्रीन चैन यहां पर आ गई, ये भी कैसा करेगी बिहेव, पेरेंट की तरह। बात समझ में आई? अब जो नई वाली चैन बनेगी कैसी बनेगी, एन फोर्टीन वाली, क्योंकि कल्चर मीडियम कैसा था, एन फोर्टीन वाला था सर। तो देखिए ये ऑलरेडी ग्रीन था एन फोर्टीन वाला, और इस पर दूसरी भी चैन किसकी, एन फोर्टीन की, दो, दोनों ही चैन कैसी बनेगी, एन फोर्टीन वाली। यहां पर भी देखिए दोनों ही चैन एन फोर्टीन वाली, लेकिन इसमें जो रेड कलर का है वो कैसा, एन फिफ्टीन का, ठीक है। तो इन दोनों में कैसा बनेगा, दो जो नई चैन बनेगी वो कैसे बनेगी, एन फोर्टीन वाला। जो रेड चैन है वो एन फिफ्टीन है, तो नई वाली जो चैन बनेगी कैसी होगी, एन फोर्टीन के। तो फिर से हाइब्रिड बना, फिर से हाइब्रिड बना। तो ये वाली चैन तो सिमिलर है ना, ये वाला देखो, ये दोनों और ये दोनों, ये तो सिमिलर है। तो हमने इसे एनालाइज नहीं किया, हमने एन फोर्टीन एन फोर्टीन वाले को एनालाइज किया। तो जब हमने इसे एनालाइज किया मेरे बच्चों, ठीक है, तो ये हमें चैन कहां मिली, एकदम टॉप पर मिली। क्यों? क्योंकि दोनों ही लाइट इन वेट थी, एन फोर्टीन दोनों में ही था, ठीक है। इससे प्रूफ होता है कि जो डीएनए होता है उसकी एक चैन ओल्ड पेरेंट की होती है, ओल्ड की होती है यानी पेरेंट की होती है, जो दूसरी चैन होती है वो न्यू चैन होती है। क्लियर है? इसी चीज को आइए हम पढ़ते हैं लाइन टू लाइन। यहां पर देखिए क्या बोला है, क्या बोला है मेरे बच्चों। Meselson and Stahl in nineteen fifty-eight performed an experiment to prove semi-conservative nature, that means mode of replication. They culture Escherichia coli in medium containing N fourteen, that means क्या, light nitrogen, and obtain equilibrium density gradient band by using six mole of cesium chloride का यूज किया था। इस चीज को याद रखना। The position of this band is recorded, ठीक है, ऑब्जर्व किया, ठीक है। तो जब एन फिफ्टीन एन फिफ्टीन वाला था तो कहां मिला था बच्चों बताइए, बॉटम पर मिला था। कहां पर मिला था, बॉटम पर मिला था, एकदम बॉटम पर, ठीक है। अच्छा, जब एन फिफ्टीन और एन फोर्टीन हाइब्रिड था तो कहां मिला था बताइए, सेंटर में मिला था, ठीक है, सेंटर में मिला था। और जब एकदम एन फोर्टीन और एन फोर्टीन वाला था तो कहां मिला था, एकदम हमें टॉप पर मिला था। यही तुमने देखा था, हाँ जी। Escherichia coli cell cell were then transfer into N fifteen medium, ये पहला वाला केस बता रहा है।
Uh, Escherichia coli cell were then transferred to N fifteen medium. Heavy isotope nitrogen then allowed to replicate for several generation at equilibrium point. Density gradient band was obtained by using six mole of cesium chloride. The position of this band is recorded. ठीक है, तो रिकॉर्ड करेंगे तो कहाँ मिलेगा, एकदम बॉटम पर, ये पहला वाला केस। ठीक है मेरे बच्चों, तो इस तरह से हमने देख लिया कि डीएनए का जो रेप्लिकेशन होता है वो कैसा होता है, सेमी कंजर्वेटिव होता है। तो वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करिए। कोई भी अगर डाउट रह गया तो नीचे आप कमेंट में मेंशन करिए, मैं आपको रिप्लाई जरूर करूंगा। ठीक है, तो वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।